हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं transmission parameters के बारे में। आ, इनको transmission parameters को ABCD parameters भी कहते हैं। पहले मैं बता दूं transmission parameters की जो फॉर्म होती है वो किस टाइप के होते हैं, उसका स्टैंडर्ड मैं तरीका बता रहा हूँ। V one I one A V two minus B I two C V two minus D I two, ठीक है। ABCD जो ये पैरामीटर देखें इन्हीं को transmission parameters कहते हैं, ठीक है। जो हमारे पैरामीटर्स इक्वेशंस होंगी हमें इस फॉर्म में लाएंगे और कंपेयर करके वहाँ से ABCD की वैल्यू निकाल देंगे। तो कैसे करते हैं, सबसे पहला काम वही, ये I one ये we one, इधर से इनपुट पोर्ट, ये आउटपुट पोर्ट होता था इधर, ये we to ये आई टू, ठीक है। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखो, यहाँ पे डिपेंड, यहाँ पे एक चीज़ बता दूं मैं, ये I one current भी गिवन था यहाँ पे, ये I one current यहीं से फ्लो हो रहा है, ठीक है, ये गिवन है हमें। तो यहाँ पे डिपेंडेंस वोल्टेज सोर्स आया, ये ध्यान रखना, ये थ्री I one है, ये हमारा I one से ही मैच कर रहा है, तो इसलिए मैंने I one ले लिया है, ठीक है। नहीं तो हम दूसरा पैरामीटर लेते, अगर I one की जगह यहाँ आई एक्स दिया होता तो तब यहाँ पे I one ही लेते, then I one I X I X से इक्वल हो जाता, ठीक है। यहाँ पे इसमें ये जो ये इसका ये पैरामीटर है, यही करंट फ्लो हो रही थी पहले से, ठीक है, वो यहाँ पे मैं लिखना भूल गया था। उसके बाद हमने इनको असाइन किया V one V two input port output port पे, जैसे हम करते हैं। अब इन यहाँ से इक्वेशन बनाएंगे, हम उन्हें इस, इस फॉर्म में लेकर आएंगे, ठीक है। तो लिखना शुरू करते हैं। चलो मैं एक पहले यहाँ से, ये I one इधर से आ रही है, आई टू, आई, I one इधर से, I one इधर से, आई टू इधर से आ रही है, तो इधर से कितनी करंट जा रही होगी, I one plus I two. मैं के वी एल लगाता हूँ तो इस वाले इसमें, तो we two equals to कितना आ जाएगा मेरा, minus three I one plus twenty I one plus I two. तो we two equals to कितना आ गया, minus three I one twenty I one plus twenty I two. यहाँ से देखो, इसको मैं आई टू को इधर ले आता हूँ, कितना ये ट्वेंटी I to को मैं इधर ले आया, इधर कितना अच्छा सेवनटीन I one, तो सेवनटीन से मैं डिवाइड कर दूंगा तो I one मेरा कितना आ जाएगा, one upon seventeen V two minus twenty upon seventeen I two. इस वाल इसको इस वाली इक्वेशन के साथ कंपेयर करो, क्या आएगा हमारा यहाँ से इसके साथ कंपेयर करो तो सी इक्वल्स टू कितना आ गया, वन अपॉन सेवनटीन, ठीक है। यूनिट क्या होगी सी की, इसको छिपाओ, I one upon V one, I one upon V क्या देता है मुझे, साइमन, ठीक है। ऐसे डी की यूनिट लिखो, यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है, तो ट्वेंटी अपॉन सेवनटीन यूनिट क्या होगी, इसको छिपाया I one upon I two, ठीक है, यूनिट लेस होगा ये, नेक्स्ट आगे सोल्व करते हैं। आई वन की वैल्यू आ गई थी, अब इधर इसे मैं के वी एल लगाता हूँ एक बार, तो वी वन इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, ten I one plus twenty I one plus I two. तो वी वन इक्वल्स टू कितना आ गया, ten I one twenty I one plus twenty I two, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, thirty I one plus twenty I two. यहाँ पे मैं कंपेयर करूँ अगर फर्स्ट इक्वेशन से तो मुझे वी वन चाहिए, वी, वी टू चाहिए और आई टू चाहिए। तो वी वन में मेरा आई टू आ गया, आई वन नहीं चाहिए मुझे, आई वन की वैल्यू मैं यहाँ से रख दूंगा, ठीक है। आई वन की वैल्यू यहाँ पे लगा दूंगा मैं, तो मुझे क्या मिलेगा, thirty one upon seventeen V two minus twenty upon seventeen I two plus twenty I two. इसके अंदर मल्टीप्लाई करो, कितना आ जाएगा ये thirty upon seventeen V two, और ये हो जाए इसके साथ की तो ये हो जाएगा six hundred seventeen by seventeen I two plus twenty I two. तो यहाँ से ट्वेंटी, ये यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, thirty upon seventeen V two, इसका इन दोनों का एलसीएम लिया तो कितना हो जाएगा ये माइनस सिक्स हंड्रेड प्लस सत्रह दूनी चौंतीस अपॉन सेवनटीन आई टू। तो V one equals to thirty upon seventeen V two, यहाँ से इसको माइनस करो कितना आएगा, ये माइनस का आएगा ज़ीरो और ये आएगा छब्बीस। इसको अगेन फर्स्ट वाली इक्वेशन से कंपेयर करो, ठीक है। तो यहाँ से ए इक्वल्स टू कितना आ जाएगा थर्टी अपॉन सेवनटीन और बी इक्वल्स टू कितना आ जाएगा यहाँ से two sixty upon seventeen. Unit लिख दो इसकी, यूनिट कैसे लिखते हैं, ठीक है। इसको पहले इसको छिपा दो तो V one upon V one आ जाएगा, V one upon V two आ जाएगा, यानी वोल्टेज अपॉन वोल्टेज, तो एक ही कोई यूनिट नहीं होगी, ठीक है। इसको छिपाया मैंने तो V one upon I two हो जाएगा, यानी रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस यानी ओम, ठीक है। तो ये आ गई यूनिट्स। अगर मुझे, अ, टी पैरामीटर्स को लिखना होता मैट्रिक्स फॉर्म में, यानी transmission parameters को, तो मैं कैसे लिखता, पहले ए को, देन बी को, सी को, सी आया वन बाई सेवनटीन और डी ट्वेंटी बाई सेवनटीन, ठीक है। तो ये आ गए यूनिट्स के साथ, इनके साथ लिख दिया मैंने, ठीक है। एक बार देख लो कुछ छूट तो नहीं गया कहीं पर, ठीक है। तो आई होप ये आपको समझ आया होगा, ठीक है। ये पहला सिंपल, अ, क्वेश्चन था, अ, transmission parameters का। इससे आने वाली वीडियो में हम और, अ, इसके अच्छे अच्छे क्वेश्चंस पे बात करेंगे transmission parameters के, ठीक है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ओके, थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।